हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे किचन में स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं palak ki dal और चावल और भिंडी की सब्ज़ी। इसके लिए मैंने यहाँ पर आधा कप अरहर दाल ले लिया है और यहाँ पर मैंने एक कप चावल लिया है क्योंकि मैं सिर्फ यहाँ पर दो लोगों के लिए बना रही हूँ। और यहाँ पे 250 ग्राम पालक की पत्तियाँ हैं जिसको मैंने अच्छे से धो करके ले लिया है और 250 ग्राम ही मैंने भिंडी लिया है, तो ये दो लोगों के लिए। तो यहाँ पर मैंने चावल धो करके राइस कुकर में डाल दिया है और इसमें मैं ये जो कप है इस कप से मैं चार कप यहाँ पे पानी डालूँगी। तो ये बासमती राइस है तो इस वजह से यहाँ पे इसका मेज़रमेंट यही है वन इस टू फोर। आप जो भी राइस खाते हैं तो आपको अंदाज़ा होगा, आप उस हिसाब से बना लीजिएगा। और यहाँ पर मैं दाल बनाने के लिए यहाँ पे आधा कप दाल था और इसमें मैं तीन कप पानी डाल रही हूँ। और ये मतलब इतने ऐसे अगर आप बनाएंगे तो बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। और एक छोटा चम्मच हमने यहाँ पर नमक लिया है, एक छोटा चम्मच हल्दी लिया है। और फिर इसमें जो पालक हमने धो करके रखा था उसको मैंने इसमें बारीक बारीक कट कर लिया है, इसको भी हम इसी में डाल देंगे कुकर में। तो इसको हम सारा अच्छे से इसमें डाल देंगे और फिर इसको मिला लेंगे हम चम्मच से। और थोड़ा सा इसमें हींग भी डाल देंगे, आप चाहें तो हींग तड़के में भी डाल सकते हैं। अब इसको चम्मच से अच्छे से मिला लीजिए और फिर इसको हम ढक करके कम से कम मीडियम से हाई हीट पे चार विसल आने तक इसको बॉईल करेंगे। अब हमने देखिए यहाँ पर राइस रख दिया है, राइस हमारा पकना स्टार्ट हो गया है, हमारा दाल पकना स्टार्ट हो गया है। अब मैं यहाँ पर भिंडी की सब्ज़ी बना लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने भिंडी को भी ऐसे कट कर लिया है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करना, बहुत छोटा नहीं करना। और तीन हरी मिर्च ले लिया है मैंने। यहाँ पे मैं पैन को अच्छे से गर्म कर लूँगी और गरम करने के बाद मैं इसमें मस्टर्ड ऑयल डाल दूँगी one and half table spoon. और इसमें फिर जीरा डाल देंगे। इसको मैं पैन को थोड़ा सा ऐसे घुमा के गरम कर देती हूँ। इससे क्या होता है कि हमारी जो कोई भी सब्ज़ी है वो इसमें चिपकती नहीं है। अगर आप किसी भी बर्तन को ऑयल डाल करके पहले थोड़ा सा हीट कर देते हैं तो उसमें कोई भी सब्ज़ी चिपकेगी नहीं। यहाँ पे मैंने आधा छोटा चम्मच जीरा डाल दिया है और आधा प्याज और जो तीन हरी मिर्च हमने लिया था वो डाल दिया है। प्याज यहाँ पर ऑप्शनल है, अगर आपकी इच्छा होगी तो आप डाल दीजिएगा, नहीं इच्छा होगी तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, इतना कोई इसमें ये ज़रूरी नहीं है प्याज डालना। तो यहाँ पर देखिए अब ये थोड़ा सा भुन गया है। अब मैं इसमें भिंडी डाल दूँगी और भिंडी को भी हम अच्छे से डाल करके थोड़ा सा चला लेंगे।
अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी डाल देंगे और फिर इसको हम थोड़ा चला देंगे। इसको मीडियम फ्लेम पर ही रखना है, बहुत हाई पे नहीं रखना है। ये सिंपल भिंडी की सब्ज़ी है, इसमें कोई मसाला नहीं, कुछ भी नहीं, ना ज़्यादा ऑयल है ना ज़्यादा मसाला है। कभी कभी होता है ना हमें बिल्कुल शुद्ध सात्विक सिंपल खाना खाने का मन करता है, तो ये वैसा ही खाना है। तो इसको इसीलिए मीडियम पे रखेंगे या स्लो पे रखेंगे और बीच-बीच में चलाते रहेंगे। ये देखिए अब ये हमारी भिंडी जो है ऑलमोस्ट होने वाली है। इसे पकने में दस मिनट लगा है। दस मिनट के बाद हम इसमें ये नमक डाल देंगे। जब भिंडी ऑलमोस्ट पक चुकी है, बिल्कुल जैसे कहते हैं ना कि बस उतारने से तीन मिनट पहले, हम इसलिए तब लास्ट में नमक डालते हैं क्योंकि नमक डालने पे क्या होता है कि भिंडी पानी छोड़ता है, तो वो उसकी वजह से अगर हम लास्ट में नमक डालेंगे तो वो कलर रिटेन करके रखता है। यहाँ पे मैंने दाल के तड़के के लिए दो खड़ा लाल मिर्च ले लिया है, एक टमाटर मैंने इसको काट लिया है बारीक बारीक, और प्याज जो आधा प्याज मैंने दाल में डाला, सब्जी में डाला था, आधा प्याज बचा है वो ले लिया है, और एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा है, तीन से चार लहसुन की कलियाँ हैं जिसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है। अब हम हमारी दाल भी बन चुकी है। अब हम यहाँ पर दाल के तड़के की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई ले लिया है, इसमें मैं दो बड़े टेबलस्पून देसी घी डालूंगी। देसी घी से दाल का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, यकीन मानिए। आप भी ज़रूर देसी घी में बनाइए। और अगर आप अवॉइड करना चाहते हैं या आपके पास नहीं है तो आप मस्टर्ड ऑयल या रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। यहाँ मैंने आधा टीस्पून जीरा डाल दिया है। अब ये जीरा थोड़ा सा ये हो जाए, तड़क जाए, गर्म हो जाए, उसके बाद जो हमने दो यहाँ पे लाल मिर्च लिया था, साबुत लाल मिर्च, उसको तोड़ करके डाल देंगे और हरी मिर्च भी डाल देंगे इसमें, और इसको हल्का सा मतलब पकने देंगे। हल्का सा ये जैसे वो हो जाता है ना, ब्राउनिश हो जाता है, तो हल्का सा ब्राउनिश हो जाएगा। उसके बाद हम इसमें ये सारा अनियन है, जो प्याज है हमारा, लहसुन है, अदरक है, इन सबको हम इसमें डाल देंगे। आप इसकी क्वांटिटी को अपनी इच्छा अनुसार घटा बढ़ा भी सकते हैं, पर यकीन मानिए जितना जैसा मेज़रमेंट मैंने बताया है, अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपकी दाल इतनी टेस्टी बनेगी कि आप सिर्फ रोटी से सिर्फ दाल भी खाएंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। अब ये देखिए दाल हमारा बॉयल हो चुका है, कुकर ठंडा हो गया। ये देखिए इसका ये बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है। अब हमारा तड़का भी यहाँ पे ऑलमोस्ट हो गया है।
करीब एक से डेढ़ मिनट के बाद हमारा तड़का ऐसा हो जाता है, प्याज लहसुन अच्छे से पक जाता है। इसके बाद हम इसमें टमाटर डाल देंगे और टमाटर को भी अच्छे से चला लेंगे। और जब टमाटर हल्के से आधे जैसे गल जाएंगे जब, तब हम इसमें लाल मिर्च डाल देंगे। इसमें मैंने आधा लाल मिर्च डाला है और वन फोर्थ मैंने तीखा लाल मिर्च डाला है। यहाँ पे आधा छोटा चम्मच हम धनिया पाउडर ले लेंगे, आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर ले लेंगे और फिर इसको हम अच्छे से चला देंगे। और चलाने के बाद हम यहाँ पे वन फोर्थ टीस्पून जीरा पाउडर भी ले लेंगे। ये जीरा पाउडर भी आपकी मर्ज़ी है, आप चाहें तो डालिए, नहीं तो आप गरम मसाला भी डाल सकते हैं। तो इससे आपके दाल का टेस्ट बहुत ही अच्छा आ जाता है। अब टमाटर हमारे ऑलरेडी आधा पक चुके हैं, लेकिन उसको और अच्छे से गलाने के लिए, ताकि वो हमारे दाल में उसका टेस्ट बहुत अच्छे से आ जाए और वो खड़े खड़े ना रहें, तो इसके लिए यहाँ पर मैंने करीब दो से तीन टेबलस्पून पानी डाल दिया है। अब यहाँ पे देखिए हमारे तड़के के मसाले ने ऑयल छोड़ दिया है, घी छोड़ दिया है। तो अब हम यहाँ पर ये जो उबला हुआ दाल है था हमारा बॉईल किया हुआ, इसको हम इसमें ऐड कर देंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है ना दाल का। अब हम इसको चला देंगे और सिर्फ एक से डेढ़ मिनट पकने देंगे, ताकि उसका जो तड़का है वो दाल में अच्छे से मिक्स हो जाए और वो फ्लेवर आ जाए दाल में। अब हम यहाँ पे देखिए हमारा दाल ऑलमोस्ट बन चुका है। अब मैंने यहाँ पर धनिया पत्ता डाल दिया है और धनिया पत्ता डाल करके हम इसको गैस बंद कर देंगे, इसको मिला देंगे और फिर सर्विंग बोल में निकाल लेंगे। ये देखिए है ना कितना यमी दाल, कितना टेस्टी और प्रोटीन से भरपूर। प्लेन दाल खाने से अच्छा है ना कि हम palak ki dal खाएं। इस तरीके से बच्चे भी खा लेंगे और उनको पूरा प्रोटीन भी मिल जाएगा, क्योंकि कई बार साग खाने में बच्चे बहुत नखरे करते हैं। ये देखिए हमारी थाली तैयार हो गई है, dal chawal, भिंडी की सब्जी। ये देखिए है ना कितनी क्रिस्पी और यमी भिंडी की सब्जी। और यहाँ पर मैंने चटनी भी लिया है जो मैंने सुबह बनाया था, आम, पुदीना और धनिया पत्ते के। अगर आपको उसकी रेसिपी चाहिए तो मैं उसको भी शेयर कर लूँगी। और हमारा दाल और थोड़ा सा सलाद, तो आ जाइए आप लोग भी खाने के लिए। तो कैसा लगा मेरा रेसिपी ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ आप लोग के साथ एक नई रेसिपी के।